हेलो एवरीवन, एग्जाम में आपका स्वागत है। गाइस, पिछली वीडियो में हमने जेसीआई की पूरा जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है सब कुछ डिटेल में डिस्कस किया था। इस वीडियो में सिलेक्शन क्राइटेरिया एंड उसका प्रोसेस है वो कंप्लीट डिस्कस करेंगे तीनों पोस्टों का। ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो फटाफट जाके देख लो, वरना बहुत अच्छी वैकेंसी मिस कर दोगे। ठीक है, पहली बात इसमें जो डॉक्यूमेंट जो होगा, पहले में हम बात करते हैं अकाउंटेंट पोस्ट की। ठीक है, the post of the accountant and shall be consist क्या है, इसमें सीबीटी होगा और फिर आपका डीवी होगा एंड शॉर्टलिस्टिंग लिस्ट बनेगी। पहली बात अकाउंटेंट पोस्ट है, जो पहली पोस्ट थी जिसमें अगर मैं गलत नहीं हूँ तो तेईस वैकेंसी थी। ठीक है, इसमें केवल स्टेज वन होगा सीबीटी, स्टेज टू आपकी होगा डीवी एंड स्टेज थ्री होगी फाइनलिस्ट मेरिट। ठीक है, तो ये आपकी तीन इसमें स्टेज रहेंगी। अब बात करते हैं इसमें जो क्वालिफाइंग पैरामीटर होगा general, OBC and EWS and ex के लिए पचास परसेंट होगा और S C, S T and P W D candidate के लिए पैंतालीस परसेंट होगा। ठीक है, और बात करते हैं इसमें जो भी जो डीवी के लिए बच्चे बुलाए जाएंगे वो वन रेशियो फाइव के अकॉर्डिंग बुलाए जाएंगे। ठीक है, एक वैकेंसी पे पाँच, तो मतलब पाँच गुना बच्चे पे बुलाए जाएंगे। और जो भी होगा, जो all such the candidate will be called for the DV, वो डिपेंड अपॉन सीबीटी पे होगा। ठीक है, इरेस्पेक्टिव ऑफ द रेशियो. ठीक है, फिर मतलब जो भी जितने क्वालिफाई कर सकते हो उस पर डिपेंड करता है। जो नेक्स्ट पोस्ट है वो है जूनियर असिस्टेंट की। तो इसमें भी आपकी तीन स्टेजेस होंगी। पहली स्टेज आपकी होगी सीबीटी एंड टाइपिंग टेस्ट। देखो मैंने आपको बताया था जूनियर असिस्टेंट में उन्होंने फोर्टी वर्ड्स पर मिनट की टाइपिंग बताई है। ठीक है, इस, इसको भर कोई भी सकता है क्योंकि इसमें ग्रेजुएशन इन एनी स्ट्रीम है। ठीक है, बट फोर्टी वर्ड्स पर मिनट की टाइपिंग वो अगर आती हो, है ना, या फिर वो आप सीख सकते हो तो भरिएगा, है ना, ये चीज़ इसमें मैंडेटरी। अब एक चीज़ हो सकती है कि जिस दिन आपका सीबीटी हो और उसकी सेकेंड शिफ्ट में, ठीक है, वहीं पे या फिर कहीं दूसरे प्लेसेस पे आपका, या फिर अगले दिन आपका टाइपिंग टेस्ट हो, क्योंकि यहाँ पे एक ही स्टेज में इसको कंसीडर किया गया, इसलिए कह रहा हूँ। या फिर ये हो सकता है कि जैसे कि और जो एग्जामिनेशन की तरह होता है कि पूरी लिस्ट आने के बाद तब आपका किया जाएगा सबका टाइपिंग टेस्ट, जो सीबीटी को क्लियर कर लेगा, ठीक है, उनको फिर थोड़े फिल्टर आउट हो जाएंगे। एक फिफ्टी पर एक क्राइटेरिया जो होगा, कितना क्राइटेरिया इनके लिए भी पचास और पैंतालीस का ही क्राइटेरिया है, तो उतने बच्चे निकल आएंगे और उनको टाइपिंग टेस्ट के लिए भेज दिया जाएगा। तो नेक्स्ट स्टेज में जो होगा वो भी इसमें भी डीवी होगा और third stage final merit list होगी। सीधी सी बात है, क्वालिफाइंग पचास और पैंतालीस से आपके ऊपर आने चाहिए नंबर, तभी आप मान्य हो गए। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट देखो क्या लिखा हुआ है, typing test shall be qualifying in nature होगा, उसके कुछ नंबर नहीं मिलेंगे पर जो परफॉर्मेंस है वो फोर्टी वर्ड्स पर मिनट की होनी चाहिए। ठीक है, बट पी डब्ल्यू डी के, जो पी डब्ल्यू ई डी कैंडिडेट है उसके लिए thirty five words minute पर मिनट इसमें इतना रिलैक्स कर दिया गया है। ठीक है, बट केवल इंग्लिश, हिंदी वगैरह कोई इशू नहीं है यहाँ पे। ठीक है, केवल इंग्लिश, इंग्लिश की तो यार अपने लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसमें जो भी सीबीटी मार्क्स आएंगे और जो परफॉर्मेंस होगी in typing test, the shall the candidate shall be called for DV. तो जो आपका सीबीटी मार्क्स, फिर उसके बाद देखो क्या लिखा है, परफॉर्मेंस इन CBT marks and performance in typing test, फिर उसके बाद जो होगा उनको डीवी के लिए बुलाया जाएगा। तो एक रेशियो पाँच के अकॉर्डिंग आएंगे, तो एक वैकेंसी पाँच बंदे, तो वो चीज़ आप देख लीजिएगा कि आपका उसमें परमानेंटली नाम होना चाहिए। और maximum to maximum marks gain कर, लाने का प्रयास करना, ये पचास और पैंतालीस पे मत अटके रहना, या कोई भी कैटेगरी का कैंडिडेट हो। और एक चीज़ ध्यान रखना, चाहे कोई भी कैटेगरी का कैंडिडेट हो, पचास और पैंतालीस वाला भगवान भरोसे ही सिलेक्ट हो सकता है, वरना वैसे तो नहीं हो सकता, एज my personal experience, ठीक है, कि कोई आए ही ना, है ना, तो वो सीन हो सकता है। जो नेक्स्ट पोस्ट है बात करते हैं वो है जूनियर इंस्पेक्टर की। इसमें विशेष ध्यान रखना, इसमें सीबीटी है पहला स्टेज, दूसरा है डीवी, तीसरा है ट्रेड टेस्ट और चौथा है फाइनल मेरिट। अब ये ट्रेड टेस्ट क्या होगा इसके बारे में यहाँ पे फिलहाल कोई जानकारी अगर नीचे होगी तो मैं बता दूंगा, ठीक है। बट ये डीवी के बाद होगा और डीवी में आपके डॉक्यूमेंट चेक कर लिए जाएंगे कि आपने उस फील्ड का एक्सपीरियंस है या नहीं। और एक चीज़ ध्यान रखना, इसमें जिस जिस चीज़ में एक्सपीरियंस मांगा है, केवल असिस्टेंट वाले की पोस्ट छोड़ के बाकी सभी में एक्सपीरियंस मांगा है, ठीक है, दोनों में, तो वो अगर नहीं है तो भी मत भरना, क्योंकि क्यों बेफालतू में आप कंपटीशन बढ़ाओगे और कुछ भी नहीं होने वाला। और फॉल्स डॉक्यूमेंट का यूज़ मत करना, क्योंकि आजकल रूल्स बहुत अच्छे खासे हो गए हैं और जो रिकवरी है ना बहुत तंगड़ी हो गई है, बहुत नुकसान होता है। अगर आप लोगों ने कभी रिकवरी देखी नहीं है तो कुछ कोर्ट केसेस हैं, आप देख लीजिएगा ऑनलाइन। फाइनल, फाइनल मेरिट, ठीक है, ये चीज़ें इनके चार स्टेज हैं, सारी तीन स्टेज हैं, ये चार स्टेज, और same qualifying parameter fifty and forty five का, ठीक है, और एक रेशियो पाँच वाले ही बंदे इसमें बुलाए जाएंगे, सेम चीज़ है। और इसमें क्या है कि सी बी टी मार्क्स के लिए और फिर डी वी के लिए बुलाया जाएगा, फिर सब्सिक्वेंटली ट्रेड के लिए, preferably on the same day. आपका डी वी और जो आपका ट्रेड टेस्ट है वो सेम डे होगा। एक तरीके से आप इस अपना इंटरव्यू समझ लीजिएगा, ठीक है। ट्रेड टेस्ट मतलब वो ये हो सकता है वहाँ पे आपको बैठा के आप मतलब किस तरीके से आप डीलिंग करोगे उसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस पूछ लें। तो ट्रेड टेस्ट होगा तो वो यही होगा मेरे ख्याल, जब सेम डे करने का ये कह रहे हैं कि प्रेफरेबली हो सकता है पर सेम डे ही हो, तो वो चीज़ अपना माइंड मेकअप करके आए। In case the time marks अगर होता है तो सीबीटी के लिए एंड और सकता कैंडिडेट कर, तो वो सब उनका रेस्पेक्टिव रेशियो देखा जाएगा, मतलब आपके कितने मार्क्स आए हैं, कितना डी बच्चे आए हैं, तो उसके अकॉर्डिंग। तो चलो ये सब चीज़ें तो वैसे होने नहीं वाली, जब इतना कम एक पे पाँच बंदे हैं तो कंपटीशन है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। अब एक चीज़ यहाँ पे क्या लिखी है, the candidate will be subjected to the DV for accidentally antecedent and declaration during the DV. The corporation shall be considered take out the account only those and very, uh, very document, uh, document in original, ठीक है, to be uploading while applying for the post under the additional no circumstance. Fresh and revised document will be considered his and to be rejected in such case. अब इसमें जो यहाँ पे क्वालिफाइंग पैरामीटर दे दिया है वो 60 एंड 40 कर दिया है, 45 कर दिया है। ये ओवरऑल हो सकता है ट्रेड टेस्ट का, ठीक है, मैं भी कह रहा था ना ट्रेड टेस्ट के रिगार्डिंग कुछ अपडेट होती है, तो वो यहाँ पे आपका जो ट्रेड टेस्ट का है वो सिक्सटी से फिफ्टी फाइव कर दिया गया है, मतलब सौ में से आपको साठ नंबर लाने ही लाने हैं, पर ये भी एक क्वालिफाइंग ही नेचर होगा, ठीक है। और trade test at least sixty percent and S C S T के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट, मतलब सिक्सटी परसेंट किस किस के लिए, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए एंड ई डब्ल्यू एस के लिए। आप फाइनल मेरिट जो भी होगी आपकी shall be compromise the total marks the C B T along with the marks obtained in trade test and the clearance in the document verification. तीन चीज़ें, आपके सीबीटी में नंबर कितने आए, आपके ट्रेड टेस्ट में नंबर कितने आए और आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या सिचुएशन है। इन तीनों के आधार पे आपकी मेरिट बनेगी। सीधी सी बात है, पहले नंबर जब सीबीटी होगा तो उसमें से अगर सौ में से पचास बंदे हैं तो वो छट गए, ठीक। फिर पचास में से जो आपका डीवी होगा, अगर एक्सपीरियंस नहीं होगा तो ये समझ लो दस पंद्रह बंदे तो पैसे ही छट जाने हैं, ठीक है। अगर हम ये मानते हैं कि अगर दस बंदे ही छटे तो चालीस बचे हैं। फिर जो आपका ये ट्रेड टेस्ट होगा, फिर बाकी के बंदे इसमें चढ़ जाएंगे, फिर इसके बाद जो होगा वो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी, ठीक है। कहने का मतलब ये है इसमें चार स्टेजेस हैं, तो थोड़ा विशेषकर ध्यान रखना है, और एक्सपीरियंस का और जो ट्रेड टेस्ट का एक्सपीरियंस है वो चीज़ देख लिया। अब ट्रेड टेस्ट का एक्सपीरियंस देखो, अब यहाँ पे यहाँ पे एक चीज़ क्लैरिफाई कर दी गई है, जूट के बारे में थोड़ी नॉलेज ले लेना, और अगर आपने मार्केट में ट्रेड का एक्सपीरियंस है तो होपफुली वो इसमें शायद कंसिडरेबल हो जाए। ये मैं फाइनल नहीं कह रहा हूँ, पर होपफुली कंसिडरेबल हो जाए, क्योंकि ट्रेड टेस्ट, ट्रेड तो ट्रेड होता है, ठीक है, आपको प्रोडक्ट का भी हो सकता है, है ना। बट यहाँ पे जूट का है तो जूट का एक्सपीरियंस इसीलिए ही मांगते हैं, जैसे कि मैं आपको स्टार्टिंग में बताया था कि क्वालिटी का क्लैरिफिकेशन करते हैं। सिंपल सी बात है, अगर कोई भी आप प्रोडक्ट लेते हो तो अगर आपको उसकी एक्सपीरियंस है तो आप क्वालिटी का बड़े अच्छे से क्लैरिफाई कर पाओगे, है ना। और अगर क्वालिटी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप कैसे क्लैरिफाई कर पाओगे? बहुत सा बस्ट या डंप प्रोडक्ट है वो आपको ख़रीद लोगे तो वो नुकसान तो नहीं कोई चलेगा ना। तो बस यही इसमें जो सिलेक्शन प्रोसीजर और जो पूरा क्राइटेरिया दिया गया था किस तरीके से प्रोसेस होगा वो आपको तो बता दिया। अब इसकी जो सीबीटी में क्या सिलेबस आएगा, ठीक है, वो अभी मैं और डिटेल में देख लेता हूँ। इस नोटिफिकेशन वैसे मेरे ख्याल से नहीं है, ठीक है। होपफुली शायद जेसीआई की वेबसाइट पे या फिर कहीं और से अगर मुझे प्रोवाइड हो सकेगा तो मैं पर्टिकुलरली पोस्ट के अकॉर्डिंग आपका पूरा सिलेबस आपको प्रोवाइड कराऊंगा। अगर आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन इसके अतिरिक्त चाहिए या फिर ये सिलेबस की ही रिक्वायरमेंट है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ब्रेक्स का या जेसीआई के सिलेबस के साथ। जय हिंद।